हमें जब च्रवाध करेंगे जो कि फ्रेशर मेजर्मेंट के लिए हमारा टॉपिक है लुइंस्टुमेंटेशन टेखनिक इक सब्जेक्ट है जो सब्जेक्न को पूछ जाते जो प्रेशर के ऊपर पूछा जाता है यह इंस के एक में रिलेटेट्टेटर हमारे पास नूमैर्कल हमें वियागा स्वाइच्पाइच्पोजन करना मेजर्मेंट करेंगे में हमें मर्कुरी को यूज कर देखेंगा जैसे हाँ जाहते हैं जो में होता है जिसमें तो यहां पर यहां पर यहां को लेबल है दूस्रा यहां पर हमारे पास जो कॉलम में अलब अलब लग दिखना है जहां पर इस लेबल को में जीडरो लेबल सो किया हूं कि यहां दिद्न ऐख पर 30 से दिनोड किया गया है थे यहां पर जो सेंटर होता है पायप की ऑ == में से एक्षूट से दिरेवारें से अर्षिय। उपार सेया है जो हमारे पास यहां पास प्लूर्ट है उसका स्पेस्टिक ग्रावेटी हमारे पास 0.85 है तो इस तरीके से हमारे पास यह नुमेरिका में कुछ डेटा दिया गया है और हमको यहां पर कल्कुलीशन करना है प्रेसर हमको पाइप का कैल्कुलीट करना इसके लिए किस तरीके से फॉर्मुला हम बनाएंगे उसकी को ध् पाया था कि हम मैंचमें के दो फॉलम को सेपरेटली डिवाइट कर लेते हैं और करने के बाद हम इस तरिके से इस तरीके से वीजाइन होगे हम उसको राइट-साइट लिखेंगे हमारा वर बन या Saint हमारे एक बन जाएगा इस फॉर्मैम को счश्लिश कि लिए हम करते हैं कि इस तरीके से долларов कलमम का दो क्लम मैं इस a parlor का और कोलम dur corn लिए-PS फर्मिला भी तो इस पहले हम यहाँ लिक्वीड है की हमारा प्रेशर क की अकष्ट करना है यह पार मैं पाहिए बहुत गता है आता है कितना है यह को सब्सक्सक्राइब सब्सक्राइब कुद और यहां पर आपड दमोन एकसर फो कि एकसर तरीकिसे यह वाद इहां सब्सक्राइब करेंगे तो इसलिए हम इसको यहां पर नहीं करेंगे तो इसलिए हम इसको यहां पर सब्सक्राइब करें तो यहांं पर आता है यहां इसक nasty करेंगें यहां पर हमँखते हैं हम हमाले मर्कुरी धेली इसके बाद Une इस पॉलम का पॉल्म फॉल्म के लिए डीचाएंगे डिभलु मरकुरी का घया हमारा मरकुरी के दब्लु एम लिख देता है अर उसकी हाइट जो है 25 हमको को दिख रहा है जो की अच चुछ है तो इस सर्गे से हमाल पास यह पॉल्ला भी जनरेट हो गया है, अब हम प्रेसर कल्कुलेट करेंगे, तो प्रेसर लिखने के लिए हम लिखेंगे, पी एक्स इस इकल टू, डबलू एम, ह2 मैनस, डबलू एक्स, मॉल्टिप्लाइट, एक्स, तो यह एक्स कैसे कल्कुलेट तो मीटर सकते हैं यहां पर हमारा जोक्षा ब्रेसर आएक कल्कूलेट होगा, तो प्रेसर का अचलए, यूनिट होता है, लिट लिटन,üşवे, ही स्कवार, तो हमारा क्योंकि यह मिटर नहीं darn नहीं दिया हमाराHaउग है इस व commence to ψ जो हम Shumm कर रहे हैं वह हमारा दिख रहा है कि हमारा यह सेंटिमीटर में आ रहा है इसका जो क्याकुलेशन होने के बास तो हमारा जो मीटर में आएगा इसको लिखा जाएगा कि ऱयों पॉइंट वहली मीटर आएगा तो इस तरीके से हम इस चीछ को लिखेंगे यह वारा पॉन आगा अब इसको हम यहां पर फॉर्म ने में पूड करेंगे तो यहां पर जो स्पेसिक इस प्रेस्टिक जो आहे हुआ हुआ है इसके लिए हमनों को फॉर्मला होता है इस पेसिफिक ग्रैविटी अगर हमको निकालना है तो सब्सक्राइब निकालना तो सब्सक्राइब करना होगा तो हम लिखेंगे यहां पर 9810 जो की ग्रैविटी के लिए होगा और मल्टिप्लाइट स्पेसिफिक ग्रैविटी जो हमको दिया गया है यहां पर मर्कूरी के लिए क्योंकि यह मर्कूरी का है तो लिखेंगे 13.6 कि हमारा डब्लू निकल गया डब्लू निकलने के बाल हम या पर हाइट का需 करेंगे हरेहरे हाइट का मल्टिप्लीकेसिन मटिप्लाइट क्योंकि यह 25 है तो इसे लिए हमारे इसका जाएगा 0.25 मिटर तो यह हो क्या हमारा W1H WMH2 मैनस यह वाला जो हो हमारा लेफ साइड का जो हमारा पामनों उसको लिखेंगे तो इसके आगे हम लिखेंगे मैंस हम लिखेंगे WX WX के लिए भी इसी करिके से लिखा जाएगा 9, 8, 1, 0 िल्लाइड मालिद वहाँ की वेल्लिट जो है 0.85 और उसके बाद मंटिलिकेशन होगा हमारा है तो हैट हमारा 0.1 हमारा पैसा क्लिट करा लिखेंगा पैसा राजा जाएगा इसके लिए हम के क्ले के से हम यहां लिखेंगे है 9810 जिरो मल्टिप्लाइट 13.6 देन मल्टिप्लाइट 0.25 एंड मैनस यहां से यहां तक का फॉर्मला हमारा आ चुका है जिरो मल्टिप्लाइट 0.85 देन मल्टिप्लाइट 0.1 यहां को हमारा आ चुका है 833.85 देन मारा आ चुका है अब इसका उनलोग मैनस कर लेंगे इसके साथ 3354 देन मारा आ चुका है 3252 0.15 तो यह हो गया हमारा प्रैसर निकल गया है तो यह प्रैसर जो हमारा निकला हुआ है अगर इसको किलोग्राम नाम को कनवर्जन करना है तो हमको 3 दिजिट करना होगा और यह आ जाएगा 32.52 किलो निकला हुआ है तो पर मिटर स्कॉर इस तरिके से हमारे पास यह वैल्यू आ जाएगी हमें आप लिए आप जब देखते हैं मेंटर का यहां पर मैंने सिगण किया हुआ है यहां पर आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक लिपट का लिक विट कंटेंट पाइप इसका प्रैसर हम पंग करना है तो इसका इस प्रैसिफिक ग्रैविटी जो है यहां पर जो लिए हुआ है यहां पर यहां पर लिक्वीड हम यूज़ कर रहे हैं तिसका इस को यूज़ करते हुए हम यहां पर मर्कुरी को यूज़ कर रहे हैं यहां पर है जो कि राइट साइट यहां पर यहां पर जो फाइप जो सेंटर से हम अगर ले रहे हैं इस लिविट कॉलम का लेवल यहां पर क्या अब हमको यहां पर सब्सक्राइब करना है यहां करते हैं तो सब्सक्राइब करें हम लेट साइड का फोल मदा बारें पानीत हैं जो तो यहां पर उसका प्रैसर नहीं लेते हैं इसके ऊपर जो आरा प्रैसर उसका काल्कुलेशन किया है करते लिए कारण के कारण प्रेसर वन रहा है उस प्रेसर को लिखा जाएगा प्लस वहां का सबसे पहले सब्सक्राइब इसको लिखता हूँ यहां पर की हाइट जो की एच वन है फिर उसके बाद यहां से यहां तक का प्रेसर केलकुलेट करेंगे यहां क्योंकि हमारा मेंडियम चेंज हो इस और यहां पर हमारा फेस चेंज हो गया लिक्रेट का विखिए यह लग बेट होता इसलिए उसका इसासि एक क्रेंद हैसा क्में फॉर्म लेकी लिए inspire मसी पुरलेट में का वहां बता हुए कंप वीगवारी ऑफ को देख वाइचों को डेक्ता किaptाitte सब्स्क्राइब लगता सब्सक्राइब इक पहाइब 區वारी एहां से पूरा अרג़ पास तब्स कर्णे पीस भी तुरिंट प्रैसर हैं ईन्वोुरिक इन्मोरी धरूंब तरह यहांपर अट्मासी प्रैसर को हम यहां पर हम लिख देंगे इक वर टू जीरो न लिखते हैं तो हमारा जो गाल रागी एक बाद में समुझेंगी सब्सक्राइब करें तो यहां पर पी एक्स किसी करते हो जाएगा मैनस डब्लू एक्स एच वन मैनस डब्लू एम हमारे पास टू इसमें हम वेल्य हो तो अगें डब्लू एक्स अलिखा गया तो हमको स्पेसिक ग्रैवेटी के सांथ करना होगा तो यहां पार जो डब्लू एक्स की वेल्य होगी 9810 गजो फार। जिसकर हमनों को कुछ स्प्रिश्पिक ग्रेटी पता है 0.8 0.1 को मुटिप्लाइब करेंगे जो हमारा स्प्रिश्पिक बेड बन चुका है स्प्रिश्पिक के लिए किसन के बाद आप अब आपर मुटिप्लाइब करेंगे यहां पर 10 cm है तो इसको हमको 10 cm चेंज करना होगा मीटर में डालना होगा 10 cm को मतला है 0.1 तो 0.1 में आ चुका है यहां साइन का मैं यहां पर मैंनस है इस साइन यहां पर अगें एक मैंनस यह वाला आपार डबलू एन डबलू एम यहां पर मल्कूरी का है तो मल्कूरी का specific gravity हमारी पार 13.6 है तो इसको हमको gravity के साथ multiply करना होगा तो 9810 multiply 30.6 तो यह हो गया हमारा specific weight यहां पर multiply करेंगे height हाई था हमारा यहां पर H2 है 30 cm, 30 cm means 0.3 meter, अभी इसका हम आंसर निकालेंगे, यह क्या है रहा है, तो चलिए इसको calculate आ लेते हैं हमारा 9810 multiplied 0.8 and multiplied 0.1, तो हमारा अंसर आ रहा है इसका 784.8, minus sign, then again minus sign, वाइसका calculation में हमारे पास आ रहा है 9810 multiplied 13.6 and multiplied 0.3, तो हमारा इसकी value आ रहा है 40024.8, यह value हमारे पास आ रहे हैं, इसलिए दोनों add हो जाएगा, इसको मैं add कर लेता हूं, 784.8 और इसकी value total आ गई है हमारे पास, equal to minus 40809.2, यह हमारा आ चुका है Newton per meter square, तो इस तरह के से हमारे पर pressure आ चुका है PXC value, अब यहां पर दिखने वाली बात है कि हमारे पास यहां negative sign आया, तो negative sign आचली यह दिखाता है कि हमारा जो आया हुआ value vacuum में है, तो हमारा pressure जो है atmospheric pressure से कम आ रहा है, इसलिए हमको यहां पर negative sign मिल रहा है, और इसको अगर हम पिलो में change करना चाहते हैं, तो minus 440.80, अब इस पर point को हम गोग adjust कर ले तो 81 आ जाएगा, और यह हमारा kilo Newton per meter square हो जाएगा, तो इस तरीके से हमारे पास यह formula के थुरू हमने यह generate कर लिया कि हमारा pressure यह है, तो यह minus sign हमको यह represent कर रहा है कि जो pressure negative में है, इसका मतलब हमारा vacuum में है, vacuum 40.81 हमारा pressure यहाँ पर so कर रहा है, vacuum में, तो इस चीज़ को हमारा यह minus में आया है यह plus में आ रहा है, इसका भी हम लोग numerical को देखकर उसके design जो बना हुआ है, उसको देखकर ही हम समझ सकते हैं कि हमारा answer negative में आएगा यह positive में आएगा, मतलब यह उपर है और यह नीजे है, तो उस case में हमारा जो pipe का जो pressure है, हमारा negative आएगा, यह represent करता है, और इस case में अगर यह उल्टा हो जाए, कि हमारा answer negative आएगा कि positive आएगा, तो यह हो क्या हमारा pressure calculation, यह इस equation, इस phone numerical के लिए, next एक और numerical हम attempt करेंगे, तो यह दिर में मैं आपको draw करके दिखाता हूं, तो चलिए बच्चों, अब हमारा यह third numerical जो है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं किस तरीके से है, यहां पर देख पार है हमारा यह pipe है, जो pipe के अंदर का जो pressure हमको calculate करना है, तो इसका pressure calculate करने के हम इसको PX लिख लेते हैं, जिसका specific gravity यहां पर represent कर रहा है, हम यहां पर 0.9, आगे देखते हैं, यहां पर एक 0.0 जो कर रहा है, जो कि मर्कुरी का जो सबसे नीचे आप लेवाल है, वहां से हम 0.0 को यूज़ कर रहे हैं, यहां से लेके हां तक हाइट जो हम देख पा रहा है, जो कि 10 cm है हमारा, और इसमें जो मर्कुरी जो इसका specific gravity है, हम S is equal to 13.6 ले रहे हैं, तो इस तरिके से हमारे लिए numerical है, आप अब हमको यहां पर unknown pressure को हमको यहां calculate करना है, पाइप का, तो इसके लिए अगेन हम यहां पर यह यूज़ कर लेते हैं, यह left side equation को generate करते हैं, तो यहां पर लिखेंगे pressure, अब इस liquid column का pressure calculate करेंगे, तो यहां से यहां तक का specific weight होता है, W, X में लिख लेता हूं, और वहां से वहां तक की height है, H1, यहां से यहां तक की height है, उसको H1 लिख लेते हैं, फिर उसके बाद आप हमारा यह 0 से नीचे है, तो हम इसका pressure calculate नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा nullify हो जाता है, दोनों pressure, अगेन हम right side के column में आ रहे हैं, तो हमको यहां पर equal sign को put करना होगा, फिर अब pressure कहा का calculation करेंगे, तो mercury का जो level है हमारा यहां से यहां तक का height है, जिसकी height है H2, तो हम यहां पर लिखेंगे, W mercury के लिए M लिख रहे हैं और multiplied height की H2 लिख रहे हैं, तो इस तरीके से हमारे पास आ गया है पूरा formula, अब हम यहां से unknown pressure calculate करेंगे, तो PX is equal to हो जाएगा हमारा WN H2 मैनस WX H1, अब यहां पर हम सारे values को put करेंगे, तो WN का मतलब यहां पर हमको again यहां पर gravity को multiply करना पड़ेगा, 98, 9810 multiplied इसकी specific gravity हमको दिया गया है, जो की 0.9 है, height को यहां पर check करेंगे, जो H2 है, मर्गोरी के लिए लिए हमारा मर्गोरी का यहां पर आएगा, 13.6 and height इसकी आई है, H2 की value हमारा 10 है, मतलब इसको centimeter भी 10 दिया है, इसको हम लोग major convert करेंगे, तो यह 0.1 हो जाएगा, आगे देखे हैं, minus करेंगे, यहां पर WX जो हमको यहां पर specific weight को नहीं काना है, यहां पर अगें 9810 multiplied वहां पर specific gravity दिया हुआ है, 0.9, then height को multiply करेंगे, यहां की height अगें हमारे पास same है, क्योंकि S1 और S2 की height की सुप्वल है, इसलिए हम लोग यहां पर अगें 0.1 लिखेंगे, अब इसका calculation कर लेते हैं, इसकी value क्या आ रही है, इसकी value को हम लोग कर लेते हैं, 9810 multiplied 13.6 and multiplied 0.1, हमारा इसकी value आ जा रही है, हमारे पास 1334.16, यह हमारे पास इसकी value है, आगे देखते हैं, sorry, 41.6, then minus हमारे पर इसका प्रेसर के लिख कर लेते हैं, 9810 multiplied 0.9 multiplied 0.1, हमारे पास इसका answer है, 882.9, आगे इसको minus कर लेते हैं, 13341.6, हमारे पास answer आ गया है, इसकी value है, 13458.7, इसका unit होता है, Newton per meter square, और इसको अगर किलोग्राम ने हमको convert करना है, तो इसका point पर 3 decimal कर देखते हैं, और 4587, हमारे किलो Newton per meter square, इसकी value है, यहाँ पर देख रहें, हमारा पॉजिटिव आया है, कारण यह है, कि हम यहाँ पर देख पा रहे है, यहाँ पर देख पा रहे है, यहाँ नेगेटिव आएगा, तो हम नेक्स्ट वीडियो में और और निमारकल लेकर लेकर आँगा आँगा, आपके लिए, जो pressure related होगा, आज के लिए, thank you.